तो चलिए दोस्तों बात करने वाले हैं संवर्धना मदरसन इंटरनेशनल लिमिटेड के बारे में। देखिए काफ़ी सारे लोगों ने बड़ा पैसा इस कंपनी से शॉर्ट टर्म के हिसाब से कमाया है। काफ़ी सारे लोग तो यही सोच रहे थे कि शेयर अब लगातार बढ़ रहा है, अब जितना चाहें उतना माल इस कंपनी के अंदर खरीद लें, इसके अंदर गिरावट नहीं होने वाली है। लेकिन अब एक बड़ी खबर आ चुकी है, अब थोड़ा सा सावधान यहाँ पे होकर चलिएगा। हो सकता है कि इस खबर के आधार पर हमें शेयर के अंदर कुछ ऊपर नीचे के लेवल भी देखने को मिले, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि अगर शेयर गिरता है तो शेयर वापस से ऊपर नहीं जाएगा, क्योंकि हम लोग लॉन्ग टर्म के हिसाब से इस कंपनी के अंदर तैयारी करके चल रहे हैं और आगे आने वाला जो समय है वो दोस्तों बहुत ही ब्राइट है, क्योंकि आपको सभी को पता है कि ये कंपनी काम क्या करती है, ऑटो एंसिलरीज के अंदर ये कंपनी है और इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की वजह से ये कंपनी लगातार चर्चाओं में रही है और आगे भी रहने वाली है। तो आगे आने वाला समय बहुत ही शानदार हो सकता है, इसलिए इस कंपनी के अंदर टाइम देने की ज़रूरत है। जितना ज़्यादा समय आप इस कंपनी के अंदर देंगे उतना ज़्यादा मुनाफा आपको ये कंपनी लॉन्ग टर्म के हिसाब से कमा कर दे सकती है। चलिए अब खबर के बारे में देख लेते हैं। तो यहाँ पर सोजित कॉरपोरेशन की होल्डिंग बनी हुई थी अच्छी खासी और 1.6 परसेंट स्टेक संवर्धना MOTHERSON SUMI के अंदर से वो वाया ब्लॉक डील के जरिए बेचने का प्रोग्राम यहाँ पे बना रहे हैं। अब देखिए बड़ी ब्लॉक डील है, एक दशमलव छः परसेंट स्टेक कम नहीं होते हैं। अगर ये स्टेक वाया ओपन मार्केट यहाँ पे ब्लॉक डील के जरिए बेचे जाते हैं तो दोस्तों एक बड़ा करेक्शन भी हमें संवर्धना मदरसन इंटरनेशनल के शेयर के अंदर देखने को मिल सकता है। अब देखिए हो सकता है काफ़ी सारे लोग बड़ी प्लानिंग कर रहे हो कल की डेट में, क्योंकि स्टॉक के अंदर ऊपर के लेवल से करेक्शन भी हुआ था, सोच रहे होंगे कि कहीं स्टॉक यहाँ से ज़्यादा नीचे नहीं जाएगा तो इसके अंदर हम शेयर्स खरीद लेते हैं। तो थोड़ा सा अवेयर रहिएगा, जागरूक रहिएगा। अगर आप नीचे की तैयारी करके चल रहे हैं, कम कम शेयर्स खरीद रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। अभी लेटेस्ट अपडेट यहाँ पे ये निकल कर आई है। इसके अलावा दोस्तों अगर इस डील की साइज़ के बारे में बात की जाए तो साइज़ बहुत ही बड़ा है, कोई छोटा मोटा साइज़ नहीं दिखाई देगा। बानवे मिलियन डॉलर का ये सौदा यहाँ पे होने वाला है। तो इतना बड़ा सौदा बाजार से जब एग्जिट होगा तो शेयर का क्या होगा, आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि शेयर के अंदर कितना बड़ा करेक्शन आपको देखने को मिलेगा। तो इसलिए मैं आपको पहले अवेयर कर रहा हूँ कि अगर स्टॉक गिरता है तो सावधान रहिएगा, 1.6 परसेंट स्टेक इस कंपनी से एग्जिट होते हुए दिखाई दे सकते हैं। अब देखिए एक नई चीज़ यहाँ पे देखने को मिल रही है और इन्होंने इस सौदे के लिए जो फ्लोर प्राइस यहाँ पे डिक्लेयर किया है वो कितना है, इकहत्तर रुपये का। इकहत्तर रुपये प्रति शेयर के हिसाब से सौदा ये ब्लॉक डील यहाँ पे होती हुई दिखाई दे सकती है। अब नॉर्मल सी बात है, शेयर इस समय कारोबार कर रहा है पिछहत्तर रुपये पर और इन्होंने इस सौदे के लिए फ्लोर प्राइस यहाँ पे डिक्लेयर किया है इकहत्तर रुपये का। तो हो सकता है कि इकहत्तर रुपये के आसपास तक ये स्टॉक यहाँ पे हम लोगों को मूव होता हुआ नजर आए। अब देखिए ऐसा ही एक बड़ा गेम हमें पिछले साल अक्टूबर के महीने में भी देखने को मिला था, अभी लेटेस्ट है, ज़्यादा दिन नहीं हुए हैं, जब सोजित ग्रुप ने यहाँ पे दो दशमलव आठ तीन परसेंट स्टेक की बिकवाली यहाँ पे की थी। तो तब जो यहाँ पे कुल कीमत थी 825 करोड़ रुपए के आसपास थी। ओपन मार्केट के जरिए सारे ट्रांजैक्शन यहाँ पे किए गए थे, तब भी शेयर के अंदर एक बड़ा करेक्शन यहाँ पे देखने को मिला था। अब वापस से 1.6 परसेंट के आसपास यहाँ पे बिकवाली करने की योजना ये बनाते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब देखिए शेयर प्राइस की बात करते हैं तो पिछहत्तर रुपये सत्तर पैसे पर यह स्टॉक इस समय कारोबार करता हुआ दिखाई दे रहा है। ऑटो एंसिलरी सेक्टर से कंपनी बिलोंग करती है और दोस्तों आप सभी को पता है कि जो आगे आने वाला समय है वो इस कंपनी का बहुत ही शानदार साबित हो सकता है। अभी देखिए काफ़ी सारी दिक्कतें चल रही हैं यूरोप में, यूएस के अंदर, तो अभी रिसेशन का डर है जिसकी वजह से कंपनी के अंदर कुछ हलचल भी है, क्योंकि अगर वो सारी चीज़ें नहीं होती तो फिर कंपनी का शेयर लगातार हम लोगों को बढ़ता हुआ भी दिखाई दे सकता था। अभी जब आप इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की सेल्स देखते हैं तो आपको चौंकाने वाले आंकड़े देखने को मिलते हैं। लगातार उन कंपनियों की सेल्स के अंदर आपको तेज़ी देखने को मिल रही है जो कंपनियां इलेक्ट्रिक व्हीकल्स बेच रही हैं, खासकर की जो ऑटो कंपनियां हैं। टाटा मोटर्स उठा लें, चाहे आप अशोक लीलैंड उठा लें, कोई सी भी कंपनी आप उठाकर देख लीजिएगा, आपको लगातार इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के सेगमेंट के अंदर तेज़ी ही देखने को मिलेगी। और अभी जो तेज़ी आपको कम देखने को मिल रही है ना, अगर इन्हीं आंकड़ों को अब से ठीक दो साल के बाद में आप उठाकर देखेंगे तो कुछ और ही चीज़ देखने को मिलेगी। यानी कि ऐसे में जब इलेक्ट्रिक व्हीकल्स बढ़ेंगे तो नॉर्मल सी बात है जो भी ऑटो एंसिलरी सेक्टर से कंपनियां बिलोंग करती हैं, इन कंपनियों के बिजनेस में तो आपको तेज़ी देखने को मिलेगी ही। अब देखिए बड़ी खबर निकल कर आई है और वाया ब्लॉक डील शेयर्स यहाँ पे बेचे जा सकते हैं। अब शेयर्स के अंदर गिरावट भी होगी, तो ऐसी स्थिति में खरीदारी करें या ना करें, तो दोस्तों जो लोग कम कम शेयर्स के साथ में बाज़ार के अंदर काम करते हैं तो उन्हें तो किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। और जो लोग ये सोच रहे थे कि आज ये शेयर्स गिरा था, मैंने इस कंपनी के अंदर यहीं पर हज़ार शेयर, दो हज़ार शेयर, तीन हज़ार शेयर, पाँच हज़ार शेयर इस कंपनी के अंदर उठा लिए हैं, तो देखिए कितनी बार हमने वीडियो पब्लिश की, आपको बार बार एक ही चीज़ क्यों बता रहे हैं, क्योंकि काफ़ी सारे लोग बड़ी बड़ी गलती बाज़ार के अंदर बार बार कर रहे हैं और यही गलती हमें बाज़ार के अंदर पैसे कमाने ही नहीं दे रही है। इसलिए कम शेयर होंगे तो गिरावट पर हम पूरा फोकस कर सकते हैं शेयर्स के ऊपर। बाकी देखिए आपको सभी को पता है कि कोई एक मजबूत कंपनी, अगर आप लॉन्ग टर्म के हिसाब से इस कंपनी को देखेंगे तो रिसेंटली तो इस कंपनी ने हम लोगों को बोनस शेयर्स वगैरह प्रोवाइड कराए हैं, तो ऊपर के लेवल से एक बड़ा करेक्शन इस कंपनी ने यहाँ पे हमें दिखाया है। तो जंप भी आपको कुछ ऐसा ही देखने को मिल सकता है, लेकिन उसके लिए आपको समय देना पड़ेगा। जब तक ये स्टॉक नहीं बढ़ रहा है तब तक एसआईपी करने में इस कंपनी के अंदर किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं है। इसके अलावा दोस्तों वॉल्यूम से किस तरीके के संकेत इस कंपनी के अंदर मिल रहे हैं, देखिए आज का जो वॉल्यूम था तिरासी लाख का वॉल्यूम था। देखिए संकेत तो पहले इस कंपनी के अंदर स्पष्ट थे। अगर आप फ्राइडे का सेशन भी देखेंगे तब भी सेम वॉल्यूम था तिरासी लाख का ही। होल्डिंग क्वांटिटी लगभग बत्तीस लाख के आसपास थी। इससे पहले का एक वीक में धमाकेदार तेजी हमें देखने को मिली थी, दो करोड़ तक वॉल्यूम इस कंपनी का पहुंच गया था। होल्डिंग क्वांटिटी भी ज़बरदस्त इस कंपनी के अंदर उठती हुई दिखाई दी थी। एक महीने का एवरेज देखें तो दो करोड़ का टोटल वॉल्यूम था, पचासी लाख की होल्डिंग क्वांटिटी इसके अंदर उठती हुई दिखाई दी। तो धीरे धीरे करके कुछ ना कुछ नेगेटिव संकेत तो इस कंपनी के अंदर पहले ही मिल रहा था कि कुछ ना कुछ बड़ा गेम कोई यहाँ पे प्लान कर रहा है। अब इस कॉरपोरेशन ने भी यहाँ पे एक बड़ा गेम कर दिया। अब हो सकता है देखिए ये सारी चीज़ें देखिए रिपोर्ट्स के माध्यम से प्राप्त हुई हैं, कल होंगी, परसों होंगी, कब होंगी इसके बारे में कोई प्रिडिक्ट नहीं कर सकता है। तो ये सारी चीज़ें आपको आगे आने वाले दिनों के लिए प्लान करके चलनी पड़ेगी। मतलब अगर कभी होती है फ्यूचर के अंदर शेयर के अंदर गिरावट अगर आपको देखने को मिलती है तो उसके लिए आप पहले ही क्या तैयारी करके चल रहे हैं। अगर आप गिरावट की तैयारी करके चल रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। अगर आप गिरावट की तैयारी नहीं करके चल रहे हैं, अगेन कह रहा हूं दोस्तों, बड़ी दिक्कतें होती हैं बाज़ार के अंदर जब कोई मजबूत कंपनी गिर जाती है ना और हम ऊपर के लेवल पर शेयर के अंदर ट्रैप हो जाते हैं। ये सारी चीज़ें हमें तब समझ में आती हैं जब हम ऊपर के लेवल पर फंस जाते हैं और हम ये सोचते रहते हैं कि काश ये शेयर अब ऊपर चला जाए, अब की बार ये गलती हो गई है, आगे मैं कुछ ऐसी किसी भी तरह की गलती इस कंपनी के अंदर नहीं करूँगा। इसके अलावा दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट बात आपके साथ में शेयर करने वाला हूं। देखिए काफ़ी सारे लोग इन सारी चीज़ों को हल्के में लेते हैं, लेकिन हल्के में लेने की ज़रूरत नहीं है। अभी देखिए अगर आप इस कंपनी का स्टैंड देखेंगे अगले एक साल के लिए कंपनी कहां पर आपको खड़ी होती हुई दिखाई दे सकती है, तो तीन लेवल मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। पहला लेवल जो मैं नीचे का यहाँ पे प्रेडिक्ट करके चल रहा हूँ, ये सारे लेवल मेरे हिसाब से निकल कर नहीं आए हैं, ये टेक्निकल इंडिकेटर के हिसाब से यहाँ पे कैलकुलेट होकर दिखाई दे रहे हैं। तो नीचे गिरावट की तरफ अगर आप देखेंगे तो छप्पन रुपये सड़सठ पैसे तक ये स्टॉक मूव होता हुआ दिखाई दे सकता है, यानी कि करंट लेवल से लगभग चौबीस परसेंट का डाउन मूवमेंट। अब देखिए शेयर कितना गिरेगा इसके बारे में तो कोई यहाँ पे सोच नहीं सकता है कि कितनी गिरावट होगी, छप्पन जाने वाला है, पचपन जाने वाला है। लेकिन हाँ, मैं यहाँ पे ये जरूर कहना चाहूँगा कि आप छप्पन की नहीं, कम से कम पचास रुपये की तैयारी इस कंपनी के अंदर करके चलें, कोई दिक्कत नहीं होगी। इसके अलावा जो दो बाकी के लेवल हैं, अगर आप प्रिडिक्शन यहाँ पे देखें एक साल के लिए तो एक सौ पंद्रह रुपये तक ये स्टॉक आपको मूव होता हुआ दिखाई दे सकता है, यानी कि करंट लेवल से फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी। इसके अलावा जो दूसरा लेवल है वो तिरानवे रुपये का है, यानी कि करंट लेवल से तेईस परसेंट का अपसाइड मूवमेंट आपको इस कंपनी के अंदर देखने को मिल सकता है। सारे के सारे लेवल एक साल के नज़रिए के साथ में इस कंपनी के अंदर देखने को मिल सकते हैं। लेकिन एक बड़ी बात देखिए, जब इतनी सारी चीज़ें इस कंपनी के अंदर पॉजिटिव चल रही हैं, स्टॉक एक सौ पंद्रह जाने वाला है, स्टॉक तिरानवे जाने वाला है, स्टॉक के अंदर ज़्यादा गिरावट की उम्मीद भी नहीं करके चल रहे हैं, तो फिर आखिरकार ये क्यों अपने शेयर्स यहाँ पे बेचने पर तुले हुए हैं? देखिए अभी रिसेंटली अक्टूबर के महीने में बेचे और अब फिर वापस से प्रोग्राम बना रहे हैं शेयर्स बेचने के लिए। देखिए ऐसे में क्या होता है कि काफ़ी सारे निवेशक घबरा जाते हैं। हो सकता है काफ़ी सारे लो, लोगों ने अभी सतहत्तर रुपये के आसपास यहाँ पे माल खरीदा हो, तो वो क्या सोचेंगे कि अरे शेयर्स के अंदर तो बड़ी गिरावट होगी, शेयर्स पैंसठ जा सकता है, शेयर्स साठ रुपये जा सकता है, तो एक काम करते हैं कि इस शेयर से निकल जाते हैं, बाद में देखा जाएगा क्या होगा। तो ऐसी गलती हमें नहीं करनी है। अगर आप यहाँ पे बल्क में माल खरीद के गए थे तो आप बल्क में माल मत खरीदते, आपको यहाँ पे थोड़े थोड़े करके क्वांटिटी ऐड करनी थी, कोई दिक्कत नहीं थी। स्टॉक नीचे जाता तो हम नीचे के लिए तैयार रहते, क्योंकि आपने देखा भी है कि स्टॉक किस तरीके से रिवर्सल दिखा रहा है। स्टॉक ने इससे पहले जब इकसठ रुपये के आसपास अपना लो लेवल बनाया था, उसके बाद कितनी शानदार एक्टिविटी आपको देखने को मिली, गिरावट भी हुई और उसके बाद फिर तेज़ी आपको देखने को मिली। अब की बार अगर गिरावट देखने को मिलती है तो अगेन एंड अगेन आपको तेज़ी ही देखने को मिलेगी, घबराइए मत ना। इसके अलावा दोस्तों काफ़ी सारे लोग इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के बिजनेस के ऊपर दाव लगाकर चल रहे हैं, तो उसमें तो अभी आपको समय देना पड़ेगा, कम से कम तीन से चार साल का नजरिया अगर आप इस कंपनी के अंदर बनाकर चलते हैं तो हो सकता है तब तक ये एक सौ पंद्रह के तिरानवे रुपये के लेवल आपको बहुत छोटे देखने को मिले। इसके अलावा दोस्तों इस कंपनी ने कई बार हम लोगों को बोनस शेयर्स भी दिए हैं। देखिए काफ़ी सारे लोगों को बड़ा लाभ इस कंपनी के अंदर मिला है। काफ़ी सारे लोग तो सोच रहे होंगे पिछहत्तर रुपये का शेयर है, बड़ा ही छोटा प्राइस है, लेकिन इतनी बार इस कंपनी ने बोनस शेयर्स यहाँ पे दिए हैं कि अगर आप इन्हें कैलकुलेट करें ना तो आज एक शेयर को खरीदने के लिए सौ बार सोचना पड़ता। तो अभी अगर आप रिसेंटली देखेंगे 2022 के अंदर ही इस कंपनी ने बोनस शेयर्स यहाँ पे दिए थे। दो बार स्प्लिट ये कंपनी दे चुकी है। आगे किसी भी तरीके का स्प्लिट इस कंपनी के अंदर नहीं मिलेगा क्योंकि फेस वैल्यू एक अब इस कंपनी की हो चुकी है। लेकिन अब देखिए स्प्लिट के माध्यम से शेयर्स बढ़ चुके हैं, बोनस के माध्यम से शेयर्स बढ़ चुके हैं, तो उन सारे बढ़े हुए शेयर्स पर हमें डिविडेंड का बड़ा लाभ मिल रहा है। तो अभी रिसेंटली देखेंगे तो इस कंपनी ने 2022 के अंदर ही पाँचवें महीने में पैंसठ पैसे प्रति शेयर के हिसाब से डिविडेंड यहाँ पे दिया है। 2021 के अंदर एक बार, 2020 के अंदर एक बार, तो एक एक बार ये कंपनी हर साल हम लोगों को डिविडेंड प्रोवाइड कराती हुई नजर आ रही है। तो डिविडेंड के माध्यम से भी एक बड़ा अमाउंट यहाँ पे जुड़ रहा है। देखिए इस बार के जो नतीजे हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल इस कंपनी के अंदर प्ले करेंगे। सपोज that अगर मुनाफा इस बार बढ़ता हुआ दिखाई देता है जिस तरीके से पहले बढ़ा था, यानी कि दो सौ अठासी करोड़ का मुनाफा इस कंपनी को हुआ था, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर बढ़त थी और ईयर ऑन ईयर बेसिस पर भी प्रॉफिट जंप करता हुआ दिखाई दिया था। और शेयर के अंदर किस तरीके का एक्शन आपको देखने को मिल रहा था, तो फिर हो सकता है कि नियर टर्म्स में वो सारे टारगेट यहाँ पे अचीव हों जो कि ब्रोकरेजेस, काफ़ी सारे ब्रोकरेजेस यहाँ पे मानकर चल रहे थे। काफ़ी सारे ब्रोकरेजेस ये कह रहे थे कि नब्बे रुपये तक ये स्टॉक जा सकता है, कुछ कह रहे थे कि पचासी रुपये तक भी ये स्टॉक जा सकता है। तो यह हो सकता है कि आगे आने वाले दिनों में सारी चीज़ें पॉजिटिव हों। रिसेंटली अगर आप देखेंगे तो अट्ठारह हज़ार दो सौ इकसठ करोड़ की सेल्स इस कंपनी के अंदर देखने को मिली। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर सेल्स बढ़ रही है और ईयर ऑन ईयर बेसिस पर भी तेजी देखने को मिली। ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करते हैं तो यहाँ पर भी आपको वृद्धि देखने को मिलेगी। कंपनी के मार्जिन भी आपको बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, मुनाफा भी आपको लॉन्ग टर्म के हिसाब से मजबूत होता हुआ दिखाई दे रहा है, अर्निंग पर शेयर के अंदर आपको तेजी देखने को मिल रही है। इसके अलावा अगर आप ईयर ऑन ईयर बेसिस पर इस कंपनी को देखेंगे तो 2022 के अंदर इस कंपनी ने तिरसठ हज़ार पाँच सौ छत्तीस करोड़ की सेल्स यहाँ पर रिपोर्ट की। देखिए सबसे पहली बात यह है कि आप कुछ कंपनियां देखते होंगे जिन कंपनियों के अंदर आपको सेल्स देखने को मिलती होगी हज़ार करोड़ की, दो हज़ार करोड़ की, ये कंपनी पचास हज़ार करोड़ से ऊपर की सेल्स रिपोर्ट कर रही है। तो कोई छोटी मोटी कंपनी नहीं है, इस चीज़ को समझ के चलिएगा। और लॉन्ग टर्म के हिसाब से सेल्स बढ़ी भी है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट के अंदर भी आपको तेज़ी देखने को मिलेगी। और कंपनी का जो मुनाफा है रिसेंटली अगर आप देखेंगे तो 2022 के अंदर ग्यारह सौ बयासी करोड़ का था, जो कि 2021 के अंदर पंद्रह सौ उनहत्तर करोड़ के आसपास देखने को मिला करता था। इसके अलावा अगर आप इस कंपनी की बैलेंस शीट देखेंगे तो बैलेंस शीट भी आपको स्ट्रॉन्ग दिखाई देगी। सितंबर 2022 तक इस कंपनी के पास में चार सौ बावन करोड़ का शेयर कैपिटल था। कंपनी के पास में जो रिजर्व्स है वो बढ़ रहा है। बोरोइंग की बात करते हैं तो चौदह हज़ार अट्ठानवे करोड़ की देखने को मिल रही है, जो कि थोड़ी कम हुई। कंपनी के पास में जो असेट हैं वो लगातार इंप्रूव होते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब अगर बात की जाए शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की तो कंपनी के अंदर प्रमोटर्स की हिस्सेदारी है अड़सठ परसेंट की, मजबूत हिस्सेदारी देखने को मिल रही है और लॉन्ग टर्म के हिसाब से बड़ी भी है। एफ I S की हिस्सेदारी की बात करते हैं तो क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पर बिकवाली यहाँ पे देखने को मिली, डी I S की तरफ से बिकवाली देखने को मिली है। सरकार का हिस्सा इस कंपनी के अंदर बढ़ा है और रिटेल निवेशक इस कंपनी के अंदर शेयर खरीदते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो दोस्तों फिर वही बात कि बराबर एस I P पर ध्यान देना है और थोड़ा दूर के बारे में सोचना है। अच्छे रिटर्न आपको इस कंपनी के अंदर जरूर देखने को मिल सकते हैं।
दोस्तों, अगर ये पूरी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके रख सकते हैं, साथ में बेल आइकन जरूर हिट कर लीजिएगा। साथ ही कहना चाहूँगा, स्टॉक मार्केट की लेटेस्ट न्यूज़ लगातार टेलीग्राम पर पब्लिश हो रही है, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगा। Thank you so much for watching.